हेलो एवरीवन, आप सभी का The E Nub पर स्वागत है। मैं विश्वजीत सिंह। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हिस्ट्री ऑफ Modern India का हम तीसरा पार्ट करने जा रहे हैं, भारत में यूरोपियों का आगमन। दोस्तों, आप सबने बचपन से सुना होगा कि हमारे ऊपर अंग्रेजों ने कब्जा किया, ठीक है, हम अंग्रेजों के गुलाम थे, 200 सालों तक हमने गुलामी करी। ये सारी चीज़ें आपने बहुत बार सुनी होगी स्कूल में, बड़े लोगों से, अपने आसपास में जो भी हैं उनसे सुना होगा। तो वो जो अंग्रेज़ थे कहाँ से आए थे? यूरोप से आए थे। तो क्या सिर्फ अंग्रेज ही आए थे या अंग्रेज़ के अलावा कोई और भी आया था? ठीक है, अलग-अलग देशों के लोग भी आए थे हम पे कब्जा करने के लिए। उनका आगमन, आवागमन मतलब क्या होता है? मतलब भारत में आना, एंट्री कैसे हुई, इन सब के बारे में बात करेंगे। कहाँ पे एंट्री हुई, पहली बार कहाँ पे आए, इसके बारे में आज हम विस्तार से जानेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की video. History of Modern India का तीसरा चैप्टर होने वाला है, भारत में यूरोपियों का आगमन। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें दोस्तों इस चैप्टर के अंदर में, तो ये यूरोपियों का आगमन है। इसकी टाइम पीरियड की बात करें, पूरे टाइम पीरियड का, तो इसका जो टाइम पीरियड रहता है 15वीं से 19वीं शताब्दी की रहेगी। ठीक है, पहली बार जो यूरोपीय कंट्री आई वो कब आई थी? 15वीं शताब्दी के करीब में आई और 19वीं शताब्दी तक ये चलता रहा। ठीक है, 19वीं शताब्दी तक वो यहाँ पे रहे। ठीक है, थोड़ा बहुत बहुत सारे परिवर्तन देखने के लिए मिलेगा इन सारे कंट्रियों के बीच में, पर नॉर्मली जो टाइम पीरियड रहेगा यही रहेगा। ठीक है, सबसे पहले जो मतलब अगर हम बात करें कौन कौन सी प्रमुख कंट्रियां आई थी, तो पुर्तगाली, डच, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, ये कंट्रियां भारत के अंदर में आई थी सबसे पहले। ठीक है, और भी इसके अलावा भी कई छोटी छोटी कंट्रियां आई, बट वो सब कोई ज़्यादा मायने नहीं रखती क्योंकि उनका पर्पज़ उतना बड़ा नहीं था और वो अपने पर्पज़ को बढ़ा भी नहीं पाए। मतलब अपने जो उद्देश्य था या फिर भारत में आना और जिस उद्देश्य से आए थे बाकी कंट्रियों की तरह, वो उसको कायम नहीं कर पाए। ठीक है, तो मेनली ये चार कंट्रियाँ रह जाती हैं जिसमें पुर्तगाली, डच, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, ये चार कंट्रियाँ आती हैं और भारत को अपना उपनिवेशवाद बनाने की कोशिश करती है, अपना व्यापार को बढ़ाने की कोशिश करती है, जिसमें सबसे ज़्यादा सफल अंग्रेज रहे जिन्होंने भारत में सबसे ज़्यादा टाइम तक राज किया। ठीक है, तो इसके बारे में आज हम जानेंगे। दोस्तों, मैंने इस वीडियो को मतलब आज की जो वीडियो है वो थोड़ा अलग तरह की वीडियो बनाई है, लेक्चर बेस्ड वीडियो है। ठीक है, पीडीएफ में ज़्यादा चीज़ों नहीं चीज़ें नहीं डाली हैं, सिर्फ लेक्चर बेस पे ही बनाया वीडियो। इसके बाद मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसमें हम पुर्तगाली, डच, अंग्रेजी, फ्रांसीसी के बारे में अलग-अलग से जानेंगे कि इनका पतन कैसे हुआ, वो कब आए, उन्होंने व्यापार का स्वरूप कैसे बढ़ाया, कहाँ से उन्होंने एंट्री करी, ये सब जानेंगे। आज की इस वीडियो के अंदर में हम सिर्फ इंट्रोडक्शन लेंगे कि पुर्तगाली क्या थे, उनका उद्देश्य क्या था। ठीक है, दो दो चार चार लाइन का इंट्रोडक्शन लेंगे जिससे आपका ना पॉइंट क्लियर हो कि हाँ ये वाले कंट्री भी हमारे भारत में आए थे। उसके बाद हम अलग से एक एक वीडियो के अंदर में इसको हम स्टडी करेंगे। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं बात करूँ पुर्तगाली की, कि पुर्तगाली जो लोग थे वो कब आए भारत में। तो पुर्तगाली 15वीं शताब्दी के करीब में भारत के अंदर में आ गए थे, 15वीं शताब्दी के करीब में। सबसे पहले कौन आया, तो आपने एक नाम सुना होगा Vasco da Gama. ठीक है, वास्को डी गामा नाम सुना होगा आपने। कौन है, तो भारत की खोज करने वाले व्यक्तियों के नाम से जाने जाते हैं वास्को डी गामा। तो क्या यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि क्या इनके खोज करने से पहले भारत उपस्थित नहीं था, भारत का जन्म ही क्या उसी समय हुआ, ऐसा नहीं है, ठीक है। जब वास्को डी गामा ने खोज करी भारत की, उन्होंने भारत की खोज नहीं करी, भारत तक आने वाले रास्ते की खोज करी, समुद्री रास्ते की खोज करी, क्योंकि बाकी देशों को पता था कि यहाँ पर एक कंट्री है जिसका नाम इंडिया है, भारत है, पर यहाँ से यहाँ तक जाएं कैसे, उनको रास्ता नहीं पता था। तो वास्को डी गामा ने क्या किया, रास्ते की खोज करी, जिसके कारण से भारत की खोज करने वाले व्यक्तियों में से नाम आता है उनका वास्को डी गामा, ठीक है। तो वास्को डी गामा कब आए थे? तो सत्रह मई सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे में, ठीक है, चौदह सौ फोर्टीन नाइन्टी एट में वो भारत आए थे, ठीक है। आए तो सबसे पहले कहाँ आए? तो केरला के कालीकट, कालीकट नाम के कली कालीकट नाम के जगह पे वो आए थे, ठीक है, सबसे पहले। और उन्होंने आने के बाद वहाँ पे क्या देखते हैं, तो भाई उनका उद्देश्य क्या था, मोटिव क्या था, ये मतलब वास्को डी गामा आए, उन्होंने रास्ता देख लिया कि भैया यहाँ से ऐसे ऐसे रास्ते से इस रास्ते से हम यहाँ पे इंडिया पहुँच सकते हैं। उसके बाद वापस जाते हैं, वहाँ पे मसाले लेके जाते हैं भारत से, और वहाँ पे अपने देश में बताते हैं कि भैया वो कंट्री है, वो बहुत अच्छी कंट्री है, उसमें ऐसे ऐसे लोग रहते हैं। फिर पुर्तगाली सब वहाँ के जो जो भी गवर्नर जनरल होते हैं, जो भी वहाँ के राजा वाजा होते हैं, सम्राट होते हैं, वो आदेश देते हैं भाई जाओ वहाँ पे। तो उनका उद्देश्य क्या होता है, जब पुर्तगाली सब भारत के अंदर में आते हैं तो उद्देश्य क्या होता है, दो प्रमुख उद्देश्य आते हैं उनके साथ। पहला उद्देश्य होता है बिजनेस, भाई व्यापार करेंगे, बिजनेस, पैसा ही पैसा छाप देंगे। दूसरा उद्देश्य क्या होता है दोस्तों, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार, ईसाई धर्म में विस्तार करना, ठीक है। देखो हमारे देश में कई सारे धर्म है, पूरे विश्व के अंदर में, सॉरी पूरे विश्व के अंदर में कई सारे धर्म हैं, जिसमें से आ, सभी धर्मों का क्या मानना है ऑलमोस्ट कि हम मतलब जुड़ सकते हैं लोग, उसमें अपना सकते हैं। पर हिंदू धर्म में ऐसा नहीं होता। हिंदू धर्म में जो पैदा हुआ है वही हिंदू माना जाता है, कोई बनता नहीं है हिंदू उसमें, ठीक है। बाकी धर्मों में क्या है कि आप हिंदू हो, जाके चेंज हो जाओ, मोमडन बन सकते हो, ठीक है, ईसाई बन सकते हो, क्रिश्चियन बन सकते हो, बौद्ध, मतलब जो भी व्हाटसोएवर। तो यहाँ पे उनका मेन पर्पस क्या था कि भाई मिशनरी जो सभ्यता है उसको हम फैलाव करेंगे, विस्तार करेंगे, ईसाई सभ्यता को बढ़ाएंगे, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करेंगे और व्यापार करेंगे, ये था इनका मोटिव, ठीक है। इस तरह से 1505 में जो उनके सम्राट होते हैं, ठीक है, 1505 के करीब में उनके सम्राट एक आदेश देते हैं, ठीक है, 1505 में सम्राट आदेश देते हैं क्या कि तीन वर्षों के लिए भारत का एक गवर्नर जनरल नियुक्त कर दिया जाए, ठीक है, भारत का गवर्नर जनरल नियुक्त कर दिया जाए, ठीक है। गवर्नर जनरल अब नियुक्त क्यों किया जाएगा? पुर्तगाल के जो सम्राट थे उन्होंने क्या किया, 1505 में एक आदेश पारित किया जिसके अंदर में तीन साल के लिए, थ्री इयर्स के लिए भारत के अंदर में एक गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया भारत के लिए। क्यों? तो पुर्तगालियों के हित की रक्षा करने के लिए कि जो पुर्तगाली लोग हैं भारत में गए हैं तो उनके साथ कुछ बुरा ना हो, कुछ गलत ना हो, उसके लिए वो एक नियुक्त कर दिया, कमेटी जैसा बना दिया गया कि वो देखरेख करेगा कि वहाँ पे किसी तरह की सैनिक की जरूरत हो, कुछ और लड़ाई झगड़े हों, ठीक है, कहीं पे प्रॉब्लम आए तो वो उसको निपटाएगा। तो ये इनका उद्देश्य रहता है और इस तरह से चलता है। अब तीन साल के लिए हुआ तो फिर आगे आगे धीरे धीरे बढ़ेगा भी। तो जब अगली वीडियो बनाऊंगा ना तो उसमें पूरा बताऊंगा कि किस तरह से पुर्तगालियों का पतन हुआ, किस तरह से वो रहे, किस तरह से व्यापार किया, किन किन राजाओं के साथ उनका व्यापार हुआ, ठीक है, कहाँ से एंट्री करी, कहाँ से एग्जिट करी, सब कुछ देखेंगे, ठीक है। समझ में आता है? आगे हम बढ़ते हैं।
अगला हम बात करते हैं डच के बारे में। जो डच लोग थे भाई, डच लोग भी बड़े आए, ठीक है, डच लोग सेकंड नंबर पे डच लोगों का माना गया कि डच लोग आए। डच लोग कब आए? तो सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में आए, ठीक है। जैसे पंद्रह से उन्नीसवीं शताब्दी तक मैंने बताया कि आपको सभी यूरोप लोग, यूरोपियन कंट्री आ गई थी। तो जो डच कंट्री थी वो कब आई? तो सत्रहवीं शताब्दी के मध्य तक वो आ जाते हैं भारत के अंदर में, और उनका मतलब जो पुर्तगाली थे उनका स्थान ग्रहण कर लेते हैं, ठीक है। पुर्तगालियों को हटाकर खुद उस पर कब्जा कर लेते हैं, मतलब जहाँ पे भी व्यापार था पुर्तगालियों का थोड़ा थोड़ा पीछे हटना पड़ा और डचों ने कब्जा किया, ठीक है, समझ में आता है। पंद्रह सौ नाइन फिफ्टीन नाइन्टी सिक्स के अंदर में क्या होता है दोस्तों कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी नाम से एक संगठन बनाया जाता है, मतलब एक तरह से कंपनी खोली जाती है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी। उस कंपनी का उद्देश्य क्या होता है कि ये कंपनी सिर्फ इंडिया के लिए वर्क करेगी, ठीक है, इंडिया के अंदर में वर्क करेगी और इंडिया के लिए वर्क करेगी, ठीक है। इस तरह से बनाया जाता है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो ईस्ट ईस्ट इंडिया के जो देश हैं, ईस्ट के जो देश हैं उसके लिए वर्क करेगी, जो भी उनकी प्रॉब्लम हो, सोल्यूशन हो, वो सारा कुछ वो देखेगी, ठीक है। मार्च 1602 में, ठीक है, मार्च 1602 में क्या होता है कि डच सांसद के द्वारा एक घोषणा पारित की जाती है, जिसका एक उद्देश्य घोषणा पत्र पारित की जाती है जिसको वॉक कहा जाता है, वॉक, ठीक है। एक अध्यादेश जैसा पारित किया गया जिसके अंदर में क्या कहा गया कि भारत के अंदर में जो भी चीज़ चल रही हैं, ठीक है, वित्तीय संकट जैसा भी कुछ भी प्रॉब्लम आती है डचों को या किसी भी तरह की हेल्प चाहिए होती है तो वो के थ्रू वो लेंगे, मतलब एक तरह का अध्यादेश था ये, ठीक है, समझ में आता है। 1602 में ये डच सांसद के द्वारा पारित किया गया, डच के संसद में पारित किया गया, उनके जो भी जहाँ पे भी रूल रेगुलेशन बनते हैं वहाँ पे पारित किया गया। और डच के लोगों ने क्या किया, ये धीरे धीरे आने के बाद पूर्वी पश्चिमी तटों पे अपना मतलब फैक्ट्रियाँ स्थापित करने शुरू कर लेने लगे। जो भी राजा होते थे, लोकल राजा वहाँ के जो भी सेठ होते थे, उनसे बात करते थे, उनसे थोड़ी सी ज़मीन लेते थे और फैक्ट्रियाँ स्थापित करते थे। किस तरह की फैक्ट्रियों की बात करें दोस्तों तो इन्होंने काली मिर्च, ठीक है, अन्य मसाले, भारतीय वस्त्र, नील, अफीम, रेशम आदि सूत्रों के मतलब सूती वस्त्रों के आदि के इन्होंने व्यापार के लिए इन्होंने फैक्ट्रियाँ स्थापित करी। अब ये क्या करते थे, जैसे सूती वस्त्र खरीद के ले गए, ठीक है, तो ये खरीद के ले गए, अपना गोदाम बनाया, वहाँ से जहाज़ों में भर के ले गए, फिर वापस उसको सही से बनाकर अलग अलग डिज़ाइन के कपड़े बनाकर वापस लाकर भारत में बेचा। तो इस तरह की चीज़ें इनका व्यापार चलता था। हमसे खरीद कर हमें ही बेचते थे, हमसे खरीद के ले गए दो रुपये में और लाकर बीस रुपये में बेच रहे बनाकर। तो इस तरह से चीज़ें चलती थी। तो जो भी कंट्री आई उन्होंने सबसे ज़्यादा भारत के अंदर में क्या देखा, मसाले देख के आए। जैसे पुर्तगाली आए पहले तो उन्होंने भी मसाले को देखा कि भाई मसाले यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे हैं, तो मसाले के लेकर गए। वो भी आए तो काली मिर्च और अन्य मसाले जैसे कई सारी चीज़ें लेकर गए डच भी। अगर हम इनके फैक्ट्रियों के बारे में बात करें तो 1605 में पहली फैक्ट्री इनकी लग जाती है मछलीपट्टनम में, ठीक है। 1610 में पुलीकट में लग जाती है, 1616 में सूरत में लग जाती है और सोलह सौ इकतालीस, सोलह सौ पैंतालीस में करिकल में लग जाती है। तो इस तरह से कई जगह पे जो साउथ इंडिया के जो स्टेट्स थे, ये डच जो आए साउथ इंडिया की तरफ से आए और वहाँ पे ही इन्होंने आ, मतलब अपनी फैक्ट्री स्थापित करी। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी आता है बहुत सारे बच्चों के मन में कि जो जितने भी आए ज़्यादातर कंट्री मतलब वो साउथ और साउथ की तरफ से ही क्यों एंटर किए भारत के अंदर में। तो देखो भारत का जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरह से दोस्तों, तो ये इधर समुद्री है, इधर समुद्र है। आज आपके पास एयरप्लेन है ना कि आप उड़ कर आ सकते हो, बाय रोड आ सकते हो। आज आपने रोड बनाया ना, पहले तो रोड नहीं था, तो रोड नहीं था तो पहले के लोग कैसे आते? तो उन्होंने क्या अपनाया था रास्ता, समुद्री रास्ता अपनाया था कि ऐसे घूमते हुए लंबे रास्ते से आए। तो अगर इधर से घूमते हुए आ रहा है तो नॉर्मल सी बात है इस साइड से एंटर करेगा, इधर से आ रहा है तो इस साइड से एंटर करेगा, ठीक है, इधर से आ रहा है तो कोलकाता वाली साइड से एंटर कर जाएगा, ऐसे करके। तो ये पूरा पर्पज़ होता है, ठीक है, समझ में आता है। आगे बात करते हैं दोस्तों, डच के बाद आप आता है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट जो प्लेयर अंग्रेज, ठीक है। अंग्रेजों ने हम पे सबसे ज़्यादा राज किया भाई। अंग्रेजों के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इन्होंने किस प्रकार से राज किया। अंग्रेजों के लिए क्या हो जाता है कि जब ये देखते हैं कि डच और पुर्तगाल जैसे देश अलग अलग जगह पे जाके कब्जा कर रहे हैं, अंग्रेज उनके सामने कुछ नहीं थे, बहुत छोटे से थे। डच और पुर्तगाल जैसे देश अंग्रेजों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा बड़े थे। तो अंग्रेजों ने क्या करते हैं, सोलह सौ सोलह सौ ईस्वी के अंदर में एक ईस्ट इंडिया कंपनी नाम की स्थापना करते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है। और ये 31 दिसंबर 2016 को महारानी एलिजाबेथ ने प्रथम, जो महारानी एलिजाबेथ प्रथम थी, उन्होंने एक चार्टर पे साइन करते हैं, चार्टर जारी करते हैं, जिसके थ्रू 15 वर्ष के लिए वो पूरब में व्यापार कर सके ईस्ट इंडिया कंपनी, इसका अध्यादेश पारित कर देते हैं। क्या होता है, 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी बनती है। 31 दिसंबर 1600 में क्या होता है कि महारानी प्रथम जो एलिजाबेथ होती है उनके द्वारा एक चार्टर साइन किया जाता है, जिसके तहत 15 वर्ष के लिए जो पूरब होता है उसमें व्यापार करने की अनुमति दे दी जाती है कि भाई आप पूरब में जाके व्यापार कर सकते हो। वो अनुमति इस प्रकार से दे रही होती है कि जो पूरी वर्ल्ड है वो उन्हीं की है, इस प्रकार से। तो उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को अनुमति दे दी, भाई तू जाओ वहाँ पे व्यापार कर, कोई दिक्कत नहीं, कोई रोक टोक नहीं करेगा तुझे, जा। अब ईस्ट इंडिया कंपनी आ जाती है भारत के अंदर में। 1609 के 1609 आते आते एक नया चार्टर आता है, जिसमें जो 15 साल का टाइम पीरियड था ना, मतलब 1600 में इंडिया जाती है, 1609 के अंदर में दोबारा से चार्टर साइन करवाने के लिए भेजा जाता है, जिसके अंदर में जो 15 साल का टाइम पीरियड था उसको बढ़ाकर अनिश्चित काल के लिए कर दिया जाता है कि आपका जब तक दिल करे ना, जब तक राज करो यहाँ पर, जब तक काम करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चार पाँच साल के अंदर में ऐसा हुआ क्या, तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी आई उसको यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दिख रही थी व्यापार के पर्पज़ से, ठीक है, बहुत ज़्यादा उन्होंने मुनाफा कमाया। तो उसके बाद उनकी जो रानी थी या जो भी उनका जो पूरा चार्टर प्लानिंग करने का जो भी तरीका था, तो उन्होंने इसको एक्सटेंड किया और अनलिमिटेड टाइम पीरियड के लिए दे दिया गया कि आप पूरे अनलिमिटेड टाइम पीरियड के लिए इंडिया में वर्क कर सकते हो, कोई रोक टोक नहीं होगी। तो इस तरह से रहता है। अब उन्होंने 1609 में जब ये चार्टर अधिकार उनको मिल जाता है कि आप अनिश्चित काल तक भारत में रह सकते हो, वर्क वर्क कर सकते हो, तो उन्होंने क्या चीज़ों किया, सब क्या क्या चीज़ें किए, इसके बारे में अगर हम बात करें तो सबसे मेन चीज़ तो हम जानते हैं कि हम उनके गुलाम बन के रहे 200 सालों 250 सालों तक। व्यापार की हम बात करें तो उन्होंने वस्त्र में व्यापार किया, नील में व्यापार किया, सोरा मसाले, मलमल आदि के मतलब व्यापार किया। अरब सागर और फारस की खाड़ियों में अपना अधिकार कर लिया उन्होंने। जो अरब सागर और फारस की खाड़ियाँ थी, ठीक है, जहाँ से रास्ता था आने जाने का, उस पर एकदम एक तरह से कब्जा कर लिया। सिर्फ अंग्रेज ही जाया आया करते थे उस पर, दूसरे को जाना अलाउ नहीं किया उन्होंने, ठीक है। भारत से कच्चा माल लेके जाया करते थे और वहाँ से उसको बनाकर लेकर आकर भारत में ही बेचा करते थे। भारत में जो मतलब राजा हुआ करते थे उनके साथ संधि करना शुरू कर दी गई। शुरुआत में बिजनेस पर्पज़ के लिए संधि की जाती थी, बाद में कूटनीति तौर पर उन्हें हटाकर अपना ही राज करने लगे धीरे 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 धीरे, ठीक है। इसी तरह से धीरे धीरे पूरा करते करते उन्होंने पूरे भारत पे अपना एक तरह से आधिपत्य कायम कर लिया। और लास्ट में जब बहुत सारी स्वतंत्रता लड़ाइयाँ लड़ी गई तो 1945, ठीक में, मतलब ऑलमोस्ट उन्नीस सौ सैंतालीस में हम जाकर युद्ध जीतते हैं और फिर अंग्रेज जाते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ। तो इस तरह से, तो ये सबसे मेन प्लेयर ये है। तो एक एक जब हम एक एक के बारे में हम जानेंगे ना सही से, तब इसके बारे में अच्छे से हम जानेंगे कि किस तरह से इनका पतन होता है, कौन कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी गई, ठीक है, क्या योगदान रहा, ठीक है, इसके बारे में भी जानेंगे। मुगलों का भी योगदान देखेंगे कि किस प्रकार से मुगलों का योगदान रहा, क्योंकि मुगल भी भारत में आए तो एक तरह से कब्जा पूरा बैठा हुआ था, और अंग्रेज जब आए और ये सब डच और ये सब आए तो उस समय मुगलों का ही राज था। तो राज होने के बावजूद भी वो गुलाम बन गए सबके, तो ये सब भी हम देखेंगे, ठीक है। एक लास्ट बच जाता है दोस्तों फ्रांसीसी। अब इसके बारे में बात करते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, फ्रांसीसी क्या है। तो फ्रांसीसी का क्या है कि एक फ्रांसीसी केनरा केरान, ठीक है, फ्रांसीसी केरान करके एक व्यक्ति होते हैं जिनकी अध्यक्षता में एक अभियान चलाया जाता है। और अभियान क्या होता है कि भारत में हम व्यापार करने के लिए जा रहे हैं। कब जाते हैं? तो सोलह सौ सड़सठ में फ्रांसीसी केनरान के द्वारा सोलह सौ सड़सठ में भारत में कुछ लोगों की टीम को लेकर वो व्यापार करने के पर्पज से आते हैं, ठीक है, भारत पहुंचते हैं। और सोलह सौ अड़सठ में, सड़सठ में आए, अड़सठ में, सिक्सटी एट में क्या होता है कि वो एक सूरत के अंदर में कारखाना स्थापित करते हैं, एक फैक्ट्री अपना बनाते हैं सोलह सौ अड़सठ में। सोलह सौ उनसठ में, मतलब उनहत्तर में, सॉरी, सिक्सटीन सिक्सटी नाइन के अंदर में क्या होता है, वो मुसलीपट्टनम में एक कारखाना स्थापित कर देते हैं, ठीक है, एक दो साल के अंदर में दो कारखाने। फिर सत्रह सौ बीस के अंदर में कम, मतलब जो फ्रांसीसी कंपनी जो भारत में आती है वर्क करने के लिए, ईस्ट इंडिया में आती है वर्क करने के लिए, तो उसकी वित्तीय संकट आ जाता है, मतलब उसके जो प्लानिंग चल रही होती है, चीज़ें सही से नहीं चल रही होती, वित्तीय संकट आता है, तो उसको रिफॉर्म किया जाता है, वापस से बनाया जाता है, पुनर्निर्माण किया जाता है, पुनर्गठन किया जाता है, जिसके अंदर में मतलब सत्रह सौ बीस में जाकर इसका पुनर्गठन होता है। पुनर्गठन होता है तो बहुत सारी चीज़ें चेंज कर दी जाती हैं। और चेंज करने के बाद क्या होता है कि केवल व्यापार का उद्देश्य था, मतलब शुरुआत में उन्नीस, मतलब जो फ्रांसीसी कंपनी थी 1742 तक इनका उद्देश्य क्या था? ओनली मोटिव था व्यापार करना। भाई हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना, किसी से मारपीट नहीं करना, सिर्फ हमें क्या करना, व्यापार करना, और व्यापार करके हम कमाएंगे, खाएंगे, मस्त ऐश करेंगे, ये इनका मोटिव था। पर 1742 के बाद ये चेंज हो जाता है, और चेंज होने के बाद क्या आ जाता है, इनकी नीति साम्राज्यवाद आ जाती है। साम्राज्यवाद मतलब क्या, अपनी सीमाओं का विस्तार करना, ठीक है। इनका मोटिव चेंज हो जाता है और ये सीमाओं का विस्तार करने लग जाते हैं। सीमाओं का विस्तार करने का मतलब क्या कि पहले तो वह भारत में आए थे व्यापार करने के लिए कि भाई व्यापार करेंगे, धीरे धीरे क्या होता है, राजाओं को अपना गुलाम बनाने लगे, उसके राज्य को कब छीनने लगे, ठीक है। तो इस तरह से वो अपनी सीमा का विस्तार करने लगे थे, ठीक है। तो ये आपस में किस तरह से इनकी भिड़ंत होती है दोस्तों, डचों की, फ्रांसीसियों की, अंग्रेजों की, पुर्तगालियों की, ये भी हम जानेंगे। ये आज का इतना वीडियो था जिसमें आपने सिर्फ इंट्रोडक्शन जाना कि कौन कब आया, कैसे आया, ठीक है। अब अगली वीडियो जब हम बनाएंगे ना तो एक एक के बारे में सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम जानेंगे डच कब आए, फ्रांसीसी कब आए, उनका पतन कैसे हुआ, अंग्रेजों का पतन कैसे हुआ, फ्रांसीसियों का पतन कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है वीडियो दोस्तों, सारी आगे वाली आने वाली, तो प्लीज़ देखिए। और दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट ये रहने वाली है कि हम जो हमारा The E Nub चैनल है वो सोशल मीडिया पे अवेलेबल है, फेसबुक हो गया, टेलीग्राम हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, कहीं पे भी जाइए, ठीक है, आपको मिल जाएगा। और किसी भी तरह की वीडियो चाहिए आपको या फिर वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे सोशल मीडिया को जब ग्रुप को ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे आपको पहले से डली हुई मिल जाएंगी, स्पेशली टेलीग्राम पे, ठीक है। फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, Facebook page को ज्वाइन कर लीजिए। किसी भी तरह का कोई डाउट आता है तो आप बेझिझक कमेंट कीजिए, बेझिझक आप पूछिए। आपका जो भी बीए से रिलेटेड हो, किसी भी तरह का रिलेटेड हो, कोई और वीडियो चाहिए तो आप बता सकते हैं, वहाँ पे हम आपको मिल जाएंगे। At the rate The E Nub करके कहीं पे भी जाइए, सर्च कीजिए, YouTube से लेकर गूगल पे लेकर कहीं भी आपको सारा पेज वेज सब मिल जाएगा। आप लाइक कीजिए उसे यार। और लाइक करने का मेन पर्पज़ क्या है दोस्तों कि आपका जो भी नया वीडियो हम डालेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा टाइम टू टाइम। और दूसरी चीज़ कि जो भी आपके मन में क्वेश्चन हो, कोई वीडियो चाहिए तो वो आप हमें बता सकते हैं, कोई सजेशन हो वो हमें दे सकते हैं, ठीक है। तो thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.